सबसे पहले आदाब नमस्कार जैसे कि सब जानते हैं कि आज महीला दिवस है तो सबसे पहले आपको महीला दिवस की हारदिक शुपकामनाई देना चाहूंगी और संदीप सर को ठैंक्स कहना चाहूंगी कि उन्होंने मुझे दुबारा यहां आने का मौका दिया जैसे कि महीला दिवस है तो मा के लिए ही कुछ लिखा है मा के बिना कुछ नहीं इस जहान में जिस तरह होता है चान तनहा आसमान में खुशिया तलाशते हैं लोग गैरों में ये नहीं जानते नादा मा से ही खुशिया हैं दोनों जहान में एक और है मेरे एहसासों को बकवास समझते हैं मेरे एहसासों को बकवास समझते हैं मेरे अपने ही मेरे शेरों को किसी और के अलफास समझते हैं मेरे एहसासों को बकवास समझते हैं मेरे अपने ही मेरे शेरों को किसी और के अलफास समझते हैं और लिखती हूं सना मैं जब भी कुछ गजलें और लिखती हूं सना मैं जब भी कुछ गजलें हर बार मेरी कलम से उन्हीं लोगों के लिए अलफाज जलगते हैं शायद इसलिए वह इनको बकवास समझते हैं मनवर राना जी हैं आप सभी जानते होंगे बहुत मशूर शायर है हूँ तो उनकी एक शायरी है मा के उपपर यह सरहदे नहीं होती यह गलियारा नहीं होता अगर मा बीच में होती तो बटवारा नहीं होता तो सीवे मैंने लिखा है के मा बीच में हो तो भी बटवारा कर लेते हैं ये दोरे जहालत के बच्चे हैं राना जी मा के होते हुए भी बटवारा कर लेते हैं ये दोरे जहालत के बच्चे हैं, मा के बिना भी गुजारा कर लेते हैं कुछ दर्द लिखती हूँ, कुछ अर्ज लिखती हूँ और खा गए जो मुझे वो कर्ज लिखती हूँ, मैं जब भी लिखती हूँ, उसी की फिक्र लिखती हूँ और उसे कैसे भुला दे सना, जिसके नाम में जिन्दगी का अपना हर एक पल लिखती हूँ एक और है जो मैंने कई बार पढ़ाया, उसको काफी प्यार भी मिला है लिखने को तो लिख दू मैं इन गद्दारों पर, मगर मेरी बर्बादी को वैठी है दुनिया कतारों पर और क्या कहा, इसकी किसकी है ये दुनिया? और क्या कहा, इसकी उसकी किसकी है ये दुनिया? यकीन न करना इन सियासतदारों पर किसकी किसमा इन सढड constitution फिर रड़ किसकी हाँ, ये दूलिया इन सियास्थ, अफार का इन पर ऑाई हो जब हाँ, कर कहा दाएवते हैं कि कॉछ całयटशन परों अधने उन पर own झालों को जजा ह्रॉत